हेलो दोस्तों, आज मैं बनाऊँगी white sauce pasta. White sauce pasta बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है और इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में इसको बड़े शौक से सब लोग खाते हैं। आज हम इसको एक हेल्दी ट्विस्ट के साथ बनाएँगे तो ये रेसिपी आप शुरू से एंड तक पूरी देखिए और ये आपको बहुत ही पसंद आएगी तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आरती सहगल और आरती इस फटाफट रेसिपी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज की फटाफट वाली मज़ेदार सी रेसिपी।
तो इसके लिए मैं पैन में एक पानी ले रही हूँ, इसको हम बॉईल करेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और एक कप मैंने pasta डाला है, हम इसको बॉईल आने देंगे। थोड़ा सा हम Oil डालेंगे, एक चम्मच Olive Oil डाला है, कोई भी Oil डाल सकते हैं, सरसों का तेल ना डालें। और इसको अच्छे से पकाएँगे, बॉयल आने लगेगा। इसको पाँच से सात मिनट तक आप बॉयल आने दें इसको। 85 परसेंट तक आपको इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो pasta टूट जाता है। अब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे, यानी छान लेंगे। ये देखिए, अब मैं इसको छान रही हूँ तो ये pasta हमारा बॉयल हो गया है। इसको अलग रख लेंगे और जो इसका पानी है उसको भी हम अलग रखेंगे, वो हमारे को आगे pasta में चाहिए होगा, काम आएगा। और उसके लिए अब मैं एक पैन में ले रही हूँ Olive Oil और इसमें मैं डालूँगी सब्जियाँ। सब्जियाँ आप कोई भी डाल सकते हैं, मैंने मशरूम लिया है, Sweet कॉर्न लिया है और तीनों तरह की शिमला मिर्च ली है मैंने। आप चाहें तो ब्रोकली या और भी जो कुछ सब्जी डालना चाहें डालें। इसको एक मिनट के लिए हमें सौते करना है मीडियम गैस पर, मीडियम आंच पर रखें इसको, नहीं तो जल जाएगी ये। ये देखिए, इसको हम रोस्ट करेंगे और इसमें डालेंगे अब नमक आधा चम्मच और मैं इसमें डालूँगी, ये देखिए, अब इसको फिर से मिला लेंगे। और अब इसमें डालेंगे oregano एक टीस्पून और डालेंगे इसमें एक चम्मच पिसी हुई काली मिर्च। इनको मिक्स कर लेंगे। ये सौते हो चुकी हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे अलग एक बाउल में। ये देखिए, मैं बाउल में निकाल रही हूँ इसको। और इसी पैन में अब हम डालेंगे butter. Butter तो जितना ज़्यादा आप डालेंगे उतना टेस्टी आपका pasta बनेगा। अभी मैंने दो क्यूब डाले हैं, यानी टू टेबल स्पून। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच Olive Oil. Olive Oil डालने से ये जो pasta है उसमें शाइन आता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। और इसमें डालेंगे अब गार्लिक, एक बड़ा चम्मच कटा हुआ गार्लिक चॉप्ड किया हुआ, और इसको हम मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें जो हेल्दी ट्विस्ट है वो ये है कि हम मैदे की जगह हम ओट्स flour ले रहे हैं। इसमें ओट्स जो हमारे आते हैं उसको हम पीस लेंगे, हल्का सा रोस्ट करके पीसेंगे। ये देखिए, और इसको हम पकाएँगे जब तक कि इसमें हल्की सी खुशबू आने लगे। इसको ब्राउन नहीं होने देना है, बस लाइट ही रखना है इसको एकदम। ये देखिए, अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। तो दूध को आपको धीरे धीरे डालना है और इसको मिलाते जाना है, जिससे इसके लम्प्स जो हैं वो ना पड़े इसमें।
क्रीमी टेक्सचर बनाना है तो इसको धीरे धीरे मिलाते जाएँगे हम, ये देखिए। और इसको क्रीमी टेक्सचर आने तक इसको पकाते रहेंगे। मिलाते जाना है, नहीं तो इसमें गांठें पड़ सकती हैं। ये देखिए, इस तरह से। अब ये धीरे धीरे ये देखिए क्रीमी टेक्सचर बन गया है इसका कितना अच्छा। अब इसमें हम डालेंगे काली मिर्च, मिक्स हर्ब और Red Chilli flakes. ये देखिए, अब इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी वाइट सॉस बन चुकी है। अब इसमें थोड़ी गाढ़ी है तो इसमें थोड़ा सा मिल्क और डालेंगे। ये देखिए, और इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। थोड़ा ये प्रोसेस आप जल्दी करें, नहीं तो इसमें गांठें पड़ सकती हैं। ये देखिए, अब इसमें हम नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ मैं, ये देखिए। और अब जो हमने वेजिटेबल्स सौते करके रखी थी वो इसमें हम मिला देंगे, ये देखिए। और इनको धीरे से मिलाएंगे। अब इसमें हम डाल देंगे pasta. ये बॉईल किया हुआ pasta मिक्स कर रही हूँ मैं। और ये हमारे को इसको धीरे धीरे मिलाना है आपने, जिससे pasta टूटे नहीं, ये देखिए। और ये क्रीमी टेक्सचर बन गया है बहुत बढ़िया, लेकिन ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। तो जो हमारा बॉइल्ड pasta वाटर था, जो हम बचा था पानी, वो उसमें से थोड़ा सा आधा कप के करीब बस पानी डालेंगे, जिससे कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही क्रीमी हो जाए। ये देखिए, तो ये pasta हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब मैं इसको सर्व करती हूँ। ये हमने बाउल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ pasta. ये देखिए, गरम गरम pasta है। आप इसको बनाइए और एंजॉय करिए। और इसमें इसको सजा रही हूँ मैं बेसिल लीव से। बेसिल लीव ना हो तो भी चलेगा, optional है ये। और अब इसमें एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ जो है चीज़, खूब सारा चीज़ डालें, क्योंकि वाइट सॉस में चीज़ बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए, अब मैं चीज़ से मैंने डेकोरेट कर दिया है, सजा दिया है, गार्निश किया है, बहुत ही टेस्टी बन गया है ये pasta. आप ज़रूर इसको ट्राई करें और मेरे साथ अपने कमेंट शेयर करें। हेल्दी pasta खाएं, हेल्दी रहें, हैप्पी रहें। और फिर किसी अच्छी रेसिपी के साथ दोबारा मिलेंगे। तब तक take care, thank you, bye bye.